Hello and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? eid आ रही है और आज मैं सोची अकीरा का हेयर कट करवाने में ले जाती हूँ, थोड़ी इसकी पैम्परिंग करवानी है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा बाल बना रही हूँ और फिर इसे लेके चलते। चलिए आप भी मेरे साथ बने रहिए। तो अकीरा तो बहुत एक्साइटेड है, आप देख सकते हो कितनी खुशी होके खुशी में जा रही है वो। और चलिए फिर चलते हैं। तो eid आ रही है और eid की खुशी तो हम बड़ों के साथ साथ बच्चों को भी बहुत रहता है, क्या पहनना है, क्या करना है, मम्मा ऐसा ड्रेस, ये पहनना वो पहनना, इसको तो बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा खुश है ये। और मैं सोची इसकी थोड़ी सी ट्रिमिंग करवाना है हेयर का, कुछ ज़्यादा नहीं पर थोड़ा सा हेयर स्टाइल चेंज करना है मुझे। तो बस मैं इसको लेके चल रही हूँ। और ये मैं पार्लर पहुँच गई हूँ, यहाँ पे अकीरा बैठ गई है और वही मैं बता रही हूँ यहाँ पे कैसा हेयर कट करवाना है। तो ये स्टार्ट हो रहा है इसका। बस देखिए ये लुक है, सिंपल सा है। तो ये आज मेरी मेड आई नहीं है और रमज़ान और रोज़ा में रोज़ा रख के कोई भी काम करना बहुत मुश्किल होता है। बस हम इबादत कर ले, पढ़ ले, नमाज़ कुरान शरीफ, वही होता है। तो आज मेरी मेड नहीं आई है तो आज सारा काम मुझे ख़ुद से करना पड़ रहा है। तो यहाँ साफ़ सफाई चल रही है और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स मेरे किचन का हालत। ये रोज़ा रख के मैं कुछ भी एक्स्ट्रा काम नहीं कर सकती। और यहाँ पे ये देखिए ये स्टैंड में गंदा भी बहुत हो गया है, यहाँ कॉर्नर में ये सब क्लीन करना है, पर ये मैं अभी नहीं करने वाली हूँ, eid के बाद ही मैं करूँगी। तो यहाँ पे कुछ बर्तन थे, ये भी मैं धो के यहाँ पे प्लेटफॉर्म में पूरा क्लीन कर दूँगी ताकि मुझे अफ्तारी बनाने के टाइम में कोई बर्तन ना रहे और फिर मैं सुकून से अफ्तारी पूरा प्लेटफॉर्म खाली रहे तो कुछ काम करने में अच्छा भी लगता है। तो ये मैं सारे बर्तन धो के हटा देती हूँ। रमज़ान रोज़ा में मेड नहीं आती है तो बहुत मुश्किल हो जाता है और जब रहती है तो हमें पता नहीं चलता है वो कितना कुछ हेल्प हो जाता है हमारा। और आज मुझे पता चल रहा है मेड की कमी आज बहुत महसूस हो रही है, पर वो कल आ जाएगी, कोई नहीं। उन लोग का भी कुछ कुछ काम होता है इसलिए वो भी छुट्टी ले सकते हैं। और फिर उसके बाद मैं थोड़ी यहाँ पे आई, मेरे सारे प्लांट्स भी देखिए आप कैसे सूख रहे हैं। यहाँ पे मैं केयर एक महीना बिल्कुल ही नहीं कर पाई हूँ, बस थोड़ा पानी ही डाल रही हूँ। और कुछ भी जो देख रहे हैं एक्स्ट्रा जो भी सूखा हुआ है इसको भी मैं कटिंग वटिंग भी नहीं कर रही, पर आज मैं सोच रही हूँ थोड़ा सा तो इसे कट करूँ, जो सूखे पत्ते हैं ये सब मैं निकाल विकाल रही हूँ। और देखते भी हैं फिर भी हम नहीं कर पाते क्योंकि रोज़ा रख के बिल्कुल भी मन नहीं होता ये सब काम करने का। पर आज मैं सोची थोड़ा मैं कटिंग करके इसे क्लीन कर देती हूँ।
तो ये सब मैं आज क्लीन कर रही हूँ। काफ़ी देखिए काफ़ी कुछ यहाँ पे घास भी जो <laughs> नहीं होने चाहिए वो भी हो गए। इससे पता चल रहा है कि इसे मेंटेनेंस की बहुत ज़रूरत है और काफ़ी टाइम हो गया है मेंटेन किए हुए। ये पीस लिली है, ये भी अभी देखिए अच्छा खासा खिला हुआ है यहाँ पे। और ये सब मैं निकाल दे रही हूँ। काम तो काफ़ी कुछ है, बस मैं वेट कर रही हूँ कि ईद पार हो, उसके बाद मैं सारे एक्स्ट्रा काम मैं करूँगी। और अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ा बहुत अच्छे से जा रहा है। बस ये सब काम हो गया, ये सब क्लीन मैं कर लूँ, उसके बाद मैं आपसे मिलती हूँ। तो यहाँ पे मैं थोड़ी कुरान शरीफ लेके बैठी, मैं ये भी करना ज़रूरी है, काम तो होता ही रहेगा, काम तो जितना भी करो घर में कमी नहीं रहता है काम का, एक के बाद एक चालू ही रहता है। पर हमें इबादत करना, ये महीना इतना पाक और नेक है, इसमें हमें इबादत करना, खूब से खूब इबादत करनी चाहिए। तो मैंने बाकी सब काम छोड़े और मैं यहाँ पे फिर कुरान शरीफ लेके मैं थोड़ा बैठी, इसे मैं पढ़ लूँ, फिर नमाज़ पढ़ूँ, फिर अकीरा का आने का भी टाइम हो जाएगा। और ये देखिए मैं अकीरा को लेकर आ गई हूँ और ये घर में इसको लेकर आई हूँ। ये नीचे बस से आती है।
Mama को, Mama, you know, in my class today I have a joyful day.
Oh wow,
My uh, maths teacher was praising me that my handwriting is so good, and Thursday is my handwriting competition also.
Okay. बस अब शाम का टाइम है और मैं यहाँ पे इफ्तारी की तैयारी कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैं प्रॉन्स का आज मैं रोस्टेड करने वाली हूँ इसे। तो तंदूरी प्रॉन्स मैं बना रही हूँ। तो ये मैं मैरिनेट करके पहले रख दी थी और इसे मैं अवन में अभी मैं बनाऊँगी। तो इस तरह से मैं करके। फ्रेंड्स ये जो क्लिप आप देख रहे हैं ये मेरे ससुराल का है और मेरी जेठानी यहाँ कुकर में थोड़ा सा खिचड़ी चढ़ाई थी और वो खिचड़ी जब गैस पे रख के वो किसी काम से बाहर निकली तो यहाँ पे आप देखिए पूरा कुकर जो है ना पूरा फट गया है। और ये कुकर फटने की वजह से ये पूरा ऐसा accident हुआ। अल्लाह का शुक्र है, लाख लाख शुक्र है कि उस वक्त किचन में कोई नहीं था और सब सही सलामत है। पर आप देख सकते हैं यहाँ पे स्टोव की हालत या पूरी दीवार की हालत कैसी हुई है। तो कुकर फटने की वजह से इतना बड़ा accident होता है।
पर बस अल्लाह सबको सही सलामत रखे और किसी के घर में ऐसा परेशानी ना हो।
थोड़ा जब भी कभी वो प्रोग्राम नहीं करती ना, उसको लेकर टेंशन होगा कि क्या चोट लगा कि क्या है।
ये देखकर मुझे बहुत दुख हुआ, तो फिर मैंने ये क्लिप मंगाया और मैं फिर ये सोची मैं आप लोगों से भी शेयर करूं, तो आप भी आगे इस चीज़ का ध्यान रखें। बस अल्लाह ताला सबको सही सलामत रखे।
थोड़ा जब भी कभी वो प्रोग्राम नहीं करती ना, उसको लेकर टेंशन होगा कि क्या चोट लगा कि क्या है।
तो चलिए फ्रेंड्स, मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में। होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए और मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।
वीडियो बना के रख दे।
Till then take care of self. अल्लाह हाफिज़, ईद मुबारक।